सद्गुरु, जब कुछ युवाओं के सामने समस्यां या मुश्किले आती हैं, जैसे असफलता, ब्रेक अप, नुकसान वगेरा, तो कुछ लोग समस्यां को सुलजाने और हल खोजने के बज़ाए ड्रक्स या शराब का सहारा ले लेते हैं। मैं जानना चाती हूँ कि कोई व्यक्ति अंदर से पूरी तरह तूटने के बाद किस उम्मीत का दामन थामे रह सकता है। और कई चीजें जो आपके शुरुवाती जीवन में काम नहीं करती, आप देखेंगे कि बाद में ये बहुत बड़ा वर्दान साबित होती है। जर्मन सानिकों का एक समू घरों में घुज गया। एक अमीर यहूदी परिवार के घर में वो जबरन घुज गये और सभी बड़ों को अपने साथ ले गये। और दो बच्चे, बारा साल की लड़की और आट साल का लड़का उन्हें पकड़कर एक रेलवे स्टेशन ले जाया गया। यह नवंबर के अंत या दिसंबर का समय था जब मौसम बहुत ठंडा हो जाता है। उन्हें तीन दिन तक रेलवे स्टेशन में रखा गया क्योंकि ट्रेन नहीं आई। लड़के, छोटे लड़के यूँ ही आपपस में फुटबॉल खेलने लगे। वो फुटबॉल खेल रहे थे और अचानक ट्रेन आ गई। ये ट्रेन यात्री ट्रेन नहीं थी, सामान ढोने वाली मालगाडी थी। तो जब ट्रेन आई, सिपाहियों ने आकर हर किसी को मालगाडी के अंदर डिबों में ठूस दिया। हर कोई अंदर चला गया, वो छोटा लड़का और लड़की भी अंदर गए। मगर लड़का अपने जूते पहन न भूल गया। उसके जूते बहार थे और उसे डिब्बे में धकेल दिया गया। वो बिना जूतों के आया। उसकी बहन, 12 साल की लड़की ने अपने छोटे भाई को जूतों के बगैर देखा। और वो गुस्से से पागल हो गई। उसने भाई के कान मरोडे, उसके कान खीचे, उसे बुरी तरह डाटा और चाटा लगाया। वो बोली, बेवकूफ हम पहले ही मुसीबत में हैं और तुम अपने जूते छोड़ाए। क्योंकि जर्मनी की सर्दियों में जूते ना हो तो पैर गवाने पड़ सकते हैं। इसलिए वो गुस्से में थी, अगले स्टेशन पर लड़कों और लड़कियों को अलग कर दिया गया। चार साल बाद, जब लड़ाई खत्म होई, वो बंदी शिविर से बहार आई। और उसे पता चला कि उसके परिवार के सत्रा सदस्य, उसके छोटे भाई समेत, सारे गायब हो चुके थे। कोई रिकॉर्ड नहीं, कोई अतापता नहीं, वो बस गायब हो गए। उस समय, उसे बस एक ही बात सता रही थी, और वो थे वो आखरी शब्द जो उसने अपने भाई से कहे थे। वो अपने भाई से बहुत प्यार करती है मगर उसने अपने भाई को जो आखरी शब्द कहे थे वो इतने बुरे थे कि वो बातें उसके दिमाग में घूमती रही और उसे सताती रही मैंने अपने भाई को ये आखरी शब्द कहे थे और मैं कभी उसे नहीं देख पाऊंगी, वो जा चुका है तो उसने एक शब्द ली, अगर मैं अपने जीवन में किसी से भी बात करूँगी, मैं ऐसी बात करूँगी, कि अगर ये मेरे आखरी शब्द हो, तो मुझे कभी पच्टाना न पड़े इसे एक चीज ने उसके जीवन को बदल कर रख दिया वो अमेरिका गई, उसकी 2006 में मृत्य हुई, उसने बहुत बढ़िया काम किया, उसने एक अस्पताल बनवाया, मेरे ख्याल से शिकागों के पास कहीं उसने एक बहुत सार्थक जीवन जिया, मैं कह रहा हूँ, कि चाहे आपको सबसे भयानक परिस्थितियों से क्यों न गुजरना पड़े आप या तो सनुभव का इस्तेमाल एक बहतर इंसान बनने के लिए कर सकते हैं, या जीवन को अस्त व्यस्त करने के लिए तो जब भी कोई चीज आपको चोट पहुँचाती है, आपके पास दो विकल्प हैं आप चोटिल हो सकते हैं, या समझदार बन सकते हैं, या आपकी मर्जी है जीवन के शुरुवात में ही आपको जितनी चोटें लगती हैं, आपको उतना ही समझदार बन जाना चाहिए मगर अफसोस कि ज्यादतर लोग चोटिल हो जाते हैं सिर्फ इस लिए, क्योंकि उन्हें अपनी ही बुद्धी को अपने खिलाफ पलटने के लिए बस एक बहाना चाहिए, बस खास कर जब आपके आसपास की दुनिया आपके खिलाफ हो, तो क्या ये बहुत जरूरी नहीं है कि आपकी अपनी बुद्धी आपके साथ हो?